Hello, good morning, good afternoon, good evening, my dear friends. Welcome to my channel, The Wandering Man Abroad. ये है एक और MALAYSIA VISA पे वीडियो और आपके लिए इस वीडियो के अंदर है great news as you read on the thumbnail. ठीक है, अब एज वी ऑल नो कि जो MALAYSIA ई वीज़ा की साइट है वो चल रही है डाउन और अभी तक वो पोर्टल ऊपर नहीं आया, तो यही स्टेटस अपडेट है मेरे पास देने के लिए, क्योंकि पावर आउटेज का कोई रीज़न है उनका जिसकी वजह से उनकी साइट अप एंड रनिंग नहीं है। तो अभी उन्होंने क्या किया है, बहुत अच्छी खबर है आप सब लोगों के लिए कि आप लोग SINGLE ENTRY VISA जो है अप्लाई कर सकते हैं मुंबई कॉन्सुलेट से डायरेक्टली, और इसके जो चार्जेस हैं सिर्फ हज़ार रुपये हैं, सिर्फ हज़ार रुपये। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि मैं आपको स्क्रीन पे दिखाने लगा हूँ। एक पब्लिक नोटिस है जो कि कॉन्सुलेट ने जारी किया है ओरिजिनल। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि आप मेरी साइट पे जाएंगे the warning man dot in slash Malaysia, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ पे इस पब्लिक नोटिस को भी आप पढ़ सकते हैं, पूरी तरीके से ध्यान से पढ़ना क्योंकि उसमें सारी चेकलिस्ट दी है डॉक्यूमेंट्स की जो आपको लगानी है SINGLE ENTRY VISA के लिए, and plus you can also download the visa application form. तो जो बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं, अगर मैं थोड़ा सा आपको बताऊँ कि आप स्क्रीन पे भी दिखाने लगा हूँ, लेकिन वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म भरना होता है आपको, और आपको अपनी एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, उसकी स्पेसिफिकेशन स्क्रीन पे अभी डिस्कस करने जा रहे हैं। वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। Return flight fares, hotel bookings आपको लगानी होती हैं, और जो आप हज़ार रुपये डिपॉजिट करते हैं वो आपको कैश में नहीं करने, वो आपको उसका डिमांड ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा, बैंक ड्राफ्ट होना चाहिए, वही वो एक्सेप्ट करेंगे as a proof of cash, ठीक है, वीज़ा एप्लीकेशन के लिए। और अभी मैं आपको बता दूं कि कोई भी ट्रैवल एजेंट्स लोगों के बिहाफ पे एप्लीकेशन सबमिट नहीं कर सकते कॉन्सुलेट, तो इंडिविजुअल एप्लीकेशन को ही एंटरटेन करेंगे और इंडिविजुअल को ही जाना पड़ेगा अपनी एप्लीकेशन लेके। और ऐसा भी नहीं है कि अगर आपके फैमिली में तीन लोग ट्रैवल कर रहे हैं और आप अकेले चले जाएं कॉन्सुलेट में, आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी हों, तीनों के डॉक्यूमेंट्स के रेडी हों, तो, तो भी वो आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो अगर आप दो लोग हैं, तीन लोग हैं फैमिली में से, तो आप तीनों को ट्रैवल करना पड़ेगा और अपनी एप्लीकेशन सबमिट करनी पड़ेगी इस केस के अंदर। ओके, तो ये वीडियो उसी बारे में है और मैं आपको लेके चलता हूँ अपनी स्क्रीन पे। पब्लिक नोटिस पहले पढ़ते हैं ध्यान से, ढंग से, और उसके बाद आप वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म भी देख लें, और दोनों के जो लिंक्स हैं, दोनों के जो कॉपीज़ हैं, आप मेरी साइट से डाउनलोड कर सकते हैं। So let's begin. आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा टाइम निकाल के यार चैनल को जरूर सपोर्ट करें, तो please subscribe to this channel, hit the bell button notification for future travel updates and also give this video a thumbs up. Let's begin. Alright guys, तो देखते हैं कि किस तरीके से आपको MALAYSIA का SINGLE ENTRY VISA APPLY करना होता है जब तक MALAYSIA ई वीज़ा की साइट डाउन चल रही है। ओके, मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूँ। सबसे पहले मैं आपको पब्लिक नोटिस उनका दिखा देता हूँ जो आया है directly from the consulate of Malaysia in New Delhi. और यहाँ पे लिखा है, फटाफट से पढ़ें, procedure for applying Malaysia single entry visa. The High Commission of Malaysia would like to inform the general public that the following service disruption of the e-visa portal, the single entry visa into Malaysia will be temporarily processed by the visa section from Tuesday 11th of October 2022. तो कल से 11 अक्टूबर से ये सर्विस चालू हो गई है। All applicants residing in regions stated should come in person to submit the visa application from 9 AM to 12 PM at gate 2 visa section High Commission of Malaysia, 50 M Satya Marg, Chanakyapuri, New Delhi. ठीक है, तो उन्होंने एड्रेस भी दिया है कि ये जो सिंगल एंट्री की वीज़ा एप्लीकेशंस हैं, आपको इसके लिए किसी ट्रैवल एजेंट के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आप कॉन्सुलेट पे विजिट कर सकते हैं न्यू दिल्ली, और उनका एड्रेस भी यहाँ पे दिया हुआ है। और सुबह 9 बजे से लेकर दोपहर के 12 बजे तक आपको अपनी एप्लीकेशन सबमिट करनी है वहाँ पे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। और please ensure the following conditions are fulfilled before submitting the visa application for further consideration. Okay, तो क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए? अब उससे पहले इन्होंने uh, जो ज्यूरिडिक्शन है, अब कुछ स्टेट्स हैं जो इंडिया के, वो कुछ न्यू दिल्ली ज्यूरिडिक्शन में आते हैं, तो उनके नाम दिए यहाँ पे। Applicants currently residing in the state union territories of Arunachal Pradesh, Assam, Bihar, Chhattisgarh, Haryana, so on and so forth. तो ये जो हैं, ये जितने भी आप देख रहे हैं, इसका जो स्क्रीनशॉट है आपको मेरी वेबसाइट से the wandering man dot in से मिल जाएगा। तो आप मेरी वेबसाइट को ज़रूर चेक करें और वहाँ से ये आप पढ़ लें कि अगर आप किस जुरिडिक्शन में आते हैं, मतलब मणिपुर से है, मेघालय से, तो उस केस के अंदर आपको न्यू दिल्ली कॉन्सुलेट से अप्लाई करना पड़ेगा अपना सिंगल एंट्री वीज़ा। ओके, नीचे लिखा है एक नोट में, applicants residing outside the territories mentioned above should apply to the respective Consulate General of Malaysia in Mumbai or the Consulate General of Malaysia in Chennai. So apart from these, these uh, cities or these states, anybody who's applying for the Malaysia e-visa, they have to report to Mumbai consulate or Chennai consulate in that case. Okay, तो ये जो उनको एक्सेप्शन है, जो ऊपर वाली जो स्टेट्स हैं, जैसे जम्मू हो गया, राजस्थान हो गया, हिमाचल हो गया, हरियाणा हो गया, ये लोग जो हैं दिल्ली कॉन्सुलेट से अप्लाई करेंगे, और जो बाकी है रिमेनिंग वो मुंबई से या चेन्नई से अप्लाई कर सकते हैं। बाकी बाय द वे मैं जो कॉन्सुलेट के एड्रेस एंड नंबर्स हैं वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके रेफरेंस के लिए छोड़ने जा रहा हूँ, जिन लोगों को मुंबई को कॉन्टैक्ट करना है या चेन्नई को करना है या न्यू दिल्ली को करना है। ओके, अब क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट्स है, इसमें बहुत स्पेसिफिकली उन्होंने क्लियर की है चीज़। Compulsory supporting documents, copy of the Malaysia visa application form filled by the applicant. तो वो जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप मेरी साइट से पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं, तो फटाफट से साइट पे जाएं और डाउनलोड कर लें इस फॉर्म को। ओरिजिनल वैलिड पासपोर्ट, आपका ओरिजिनल पासपोर्ट आपके पास होना चाहिए, copy of original valid passport, ठीक है, उसकी आपको जो है कॉपी लेके चलनी है, ठीक है। ओरिजिनल वैलिड पासपोर्ट तो चाहिए, साथ में उसकी एक फोटो कॉपी भी लगेगी। आ, मैं आपको ये सजेस्ट करता हूँ कि आप कलर्ड फोटो कॉपी लें, ज़्यादा अच्छा है। Copy of confirmed flight ticket round trip to Malaysia, तो आपका जो रिटर्न प्रूफ है वो आपके पास होना चाहिए। एयर टिकट्स कंफर्म्ड रिजर्व्ड होनी चाहिए, पेड बुकिंग्स होनी चाहिए। Okay, confirmed of Copy of valid hotel booking in Malaysia. तो आप जिस भी होटल में स्टे कर रहे हैं उसका एड्रेस और उसका जो भी आपके पास वाउचर होगा वो भी आपको लगाना पड़ेगा एप्लीकेशन के साथ। इसके अलावा photos of applicants two pieces with white background. Okay, specification उन्होंने फोटो की नहीं दी है, लेकिन आप एक ये कह सकते हैं कि नॉर्मल पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लेके चले जाएं और वाइट बैकग्राउंड आपकी फोटोज को हो, क्वालिटी उसकी अच्छी हो। ना visa fee is one thousand by bank draft, demand draft address to High Commission of Malaysia, no cash payment accepted. बहुत क्लियरली यहाँ पे दिया, अंडरलाइन किया उन्होंने कि नो कैश पेमेंट एक्सेप्टेड। तो आपको जो है बैंक ड्राफ्ट या डिमांड ड्राफ्ट बनाना है हज़ार रुपए का और अपनी सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स के साथ उसकी पेमेंट करनी है वहाँ पे, ठीक है। आगे लिखा है, in addition the High Commission of Malaysia would like to highlight that only individual visa applications are being processed at the moment. तो मतलब ये हुआ कि सिर्फ इंडिविजुअल वीजा इशू किया जा रहा है, single entry visa, multi entry visa की बात यहाँ पे नहीं हो रही है। ग्रुप सबमिशंस बाय एजेंट्स, तो अगर एजेंट सबमिट करते हैं लोगों के बिहाफ पे या individual acting on behalf of others, ठीक है। मान लीजिए दो या तीन फैमिली मेंबर्स है और उसमें एक है जो आपकी मतलब दूसरे दो फैमिली मेंबर्स की भी एप्लीकेशन सबमिट करने जा रहा है, तो उनको एंटरटेन नहीं किया जाएगा। आगे लिखा है group submission by agents, individual acting on behalf of others will not be accepted for the time being, ठीक है। तो ध्यान रहे इस चीज का। Applicants are advised that the current visa processing period would take up to six working days. तो छह वर्किंग डेज लग सकते हैं before your visa is issued to you. Okay, तो ध्यान रहे कि एजेंट्स को सबमिट नहीं करनी एप्लीकेशन, आप खुद जाके अपनी एप्लीकेशन सबमिट करेंगे। अगर आपके फैमिली मेंबर्स हैं तो उनको भी आप लेके जाएं और वो भी इंडिविजुअली अपनी एप्लीकेशन सबमिट करें। Alright, that's about it. और अब मैं आपको लेके चलता हूँ वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म पे, उसे थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो ये है इमिग्रेशन का फॉर्म। यहाँ पे आपको type of application in Malaysia overseas, और यहाँ पे आपको फोटो लगानी, इसकी स्पेसिफिकेशन यहाँ पे दी हुई, एक्चुअली उसमें स्पेसिफाइड नहीं है पब्लिक नोटिस में। यहाँ दिया है three by five centimetre into five point O centimetre, ठीक है। तो इसका साइज आप याद रख लें, विद बैकग्राउंड ये होनी चाहिए। uh, इसके बाद नाम अपना डालेंगे और अपना मेल फीमेल जेंडर डालेंगे आप, प्लेस ऑफ बर्थ और डेट ऑफ बर्थ, नेशनैलिटी, बहुत ही बेसिक सी चीज़ है। ये सारी डिटेल्स आपके पासपोर्ट पे आ, मिल जाती हैं, तो पासपोर्ट को उठाएं और जो डिटेल्स पासपोर्ट पे दी हैं अकॉर्डिंगली इसे भरते जाएं। ऑक्यूपेशन क्या करते हैं, आपका एड्रेस, लोकल एड्रेस क्या है इंडिया में, आप सिंगल हैं, मैरिड हैं, और टाइप ऑफ ट्रैवल डॉक्यूमेंट जैसे कि पासपोर्ट आप दिखाने लगे हैं, राइट, नंबर आपका पासपोर्ट का, और प्लेस कंट्री ऑफ ओरिजिन जो पासपोर्ट जहाँ से आपको इशू हुआ है उसका डालना है आपको नाम, और वैलिड अंटिल, आपका पासपोर्ट कब तक वैलिड है। बस ये बेसिक डिटेल्स है, पासपोर्ट में सारी डिटेल्स दी हैं, छोटा सा फॉर्म है। फोटो का ध्यान रखें, 3.5 centimetre by 5.0 centimetre with white background. Okay, That's all guys, और I will just take you to my site the warning man dot in, और यहाँ पे एक malaysia का पेज दिया हुआ है, तो आप uh, ये साइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डायरेक्ट लिंक, और यहाँ जाके आप इस पब्लिक नोटिस को भी पढ़ सकते हैं। और साथ ही साथ आपके पास ऑप्शन है इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करने का मेरी साइट के थ्रू। तो इसका आप प्रिंट आउट ले लें, इसे फिल करें और जितने भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हमने डिस्कस किए उनको साथ में कैरी करें इस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। ऑलराइट गाइस, ये वीडियो आपको कैसी लगी, अपडेट कैसा लगा ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और लोगों को मदद मिल सके। काफ़ी लोगों की ग्रीवेंसेस और कंप्लेंट्स और आ, उनकी फ़्लाइट मिस हो रही है, ई वीज़ा नहीं उनका आया, काफ़ी इश्यूज आ रहे हैं, तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा बताएं कि अब उनके पास क्या ऑल्टरनेटिव है। आगे छः वर्किंग डेज़ में आपका वीज़ा आपके पास आ जाएगा। Okay, alright then, good bye, take care. और हाँ, इस चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। Good bye and take care.